सोलहवीं लोकसभा के चुनाव की रणभेरी इस टाइम पूरे देश के अंदर गूंज रही है और मेरे संग इस टाइम एक ऐसा युवा चेहरा है जो अपनी किस्मत भी आजमा रहा है और अपने पिता के साथ कंधे से कंधा मिला रहा है। मैं बात कर रहा हूं लोक जनशक्ति पार्टी के चिराग पासवान की। ये ऐसा चिराग है जिसने बीजेपी को भी एक नई ज्योति दी है। आइए उनसे जानते हैं ऐसा क्या उन्हें बीजेपी में अच्छा लगा है। चिराग, ऐसा क्या बीजेपी के संग अच्छा है जो कांग्रेस के संग कंपेटेबिलिटी होने के बावजूद आपने छोड़ा है?
देखिए, बीजेपी के साथ जाने की सबसे बड़ी वजह मेरी, अगर मैं व्यक्तिगत रूप से बोलूं तो नरेंद्र मोदी जी ही हैं। जिस तरह से हाल फिलहाल के वर्षों में मैं उनके भाषण सुन रहा हूं और जो वो विकास का मुद्दा लेके चुनाव में उतरे हैं, चिराग पासवान ही नहीं, चिराग पासवान की तरह के तमाम नौजवान आज की तारीख में सिर्फ और सिर्फ विकास चाहते हैं। डेवलपमेंट हमारा मुद्दा है। हमें जात पात, धर्म, मज़हब, सेकुलरिज्म, कम्युनलिज्म से हमें कुछ लेना देना नहीं। हमें सही मायने में हमें विकास चाहिए, रोज़गार चाहिए, शिक्षा सेवाएं चाहिए, स्वास्थ्य सेवाएं चाहिए। और यही बात आज की तारीख में नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं और यही वजह है कि मैं उनसे प्रभावित था और ये आग्रह मैंने किया था अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष से और मुझे खुशी है कि उन्होंने हमारे सुझावों को सम्मान दिया और ये निर्णय लिया।
आपके पिता लंबे समय से जुड़े रहे, लंबे समय तक सोनिया गांधी से, और आप सोनिया गांधी के पड़ोसी भी हैं, आपका और उनकी दीवारें मिलती हैं। क्या राहुल गांधी से समय नहीं मिला? क्योंकि अगर युवाओं की बात की जाए तो आप दोनों की उम्र बहुत कम है उस मुकाबले में डिफरेंस के, जैसे कि नरेंद्र मोदी और आपका मुकाबला करूं तो उम्र में बड़ा दूरी है।
देखिए, सोनिया जी से, गांधी परिवार से हम लोगों के बहुत पुराने व्यक्तिगत संबंध भी रहे हैं। हम लोग तकरीबन 25 वर्षों से नेबर हैं, एक ही उसमें रहते हैं, पड़ोसी हैं हम दोनों, तो उनके साथ एक व्यक्तिगत संबंध रहे हैं। बट जहाँ तक रही बात राजनीति की, ये बात भी सत्य है कि बहुत महीनों तक हम लोगों ने राहुल से मिलने की कोशिश की। सोनिया जी ने खुद, जब हम उनसे मिले, मैं और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष उनसे मिले, तो सोनिया जी ने खुद ये बात बोली कि एक बार सीट शेयरिंग को लेके या बिहार के मैटर को लेके आप राहुल के साथ बैठ के आप बात कीजिए। तो मैंने उन्हें भी ये बात बोली कि मैं दो महीने से मैं राहुल से मिलने की कोशिश कर रहा हूँ, उनसे मुलाकात नहीं हो पा रही है। तो उन्होंने ये आश्वासन दिया कि ठीक है, I will arrange the meeting. उसके बावजूद भी राहुल से मुलाकात नहीं हुई। सीपी जोशी जी ने भी लगातार ये आश्वासन दिया कि राहुल जी से मुलाकात करवाएंगे करवाएंगे, बट तमाम प्रयासों के बावजूद राहुल से कभी मुलाकात हम लोग की हो ही नहीं पाई। तो डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ी वजह थी जिस तरह से हमें कॉर्नर किया जा रहा था। देखिए, हमारी एक छोटी रीजनल पार्टी है, कांग्रेस एक नेशनल पार्टी है, लास्ट मिनट पे भी ये लोग डिसीजन लेते तो ये लोग अपनी रणनीति तय कर सकते हैं। बट हमारे कार्यकर्ताओं के लिए, हमारे नेताओं के लिए बहुत ज़रूरी है कि समय रहते गठबंधन को लेकर कोई क्लैरिटी आती, जो कि इस गठबंधन में नहीं आ पा रही थी।
और जैसा मैंने कहा कि मेरा एक व्यक्तिगत इंक्लिनेशन तो था ही, तो उस वक्त मुझे ये मौका भी मिला कि मैं पुरजोर तरीके से अपनी ख्वाहिश को अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष के सामने रखूँ, जो मैंने उस वक्त रखा भी। और तमाम नेताओं ने भी एक सुर में यही सुझाव दिया कि आज की तारीख में हमें बीजेपी के साथ जाना चाहिए, इसलिए ये गठबंधन हुआ।
एक और बड़ी बात आई थी, आपके चाचा रिश्ते में लगते हैं, आपको उन्होंने गोदी में खिलाया है, मैं बात कर रहा हूँ लालू प्रसाद यादव की। उन्होंने बहुत कोशिश की कि आप लोग साथ रहें, लौट आएं। ऐसा क्या था कि एक गठबंधन जो लंबे समय साथ रहा, फिर आपको लगा कि नहीं अब किसी के संग नहीं रहना है, वापस एनडीए में पापा से आपकी बात हुई, और ये भी कि आप अध्यक्ष हैं, अपने यहाँ की संसदीय पार्टी के आप अध्यक्ष हैं, तो ऐसी स्थिति में इतनी कम उम्र में इतना बड़ा फैसला, कितनी मुश्किल आई?
मुश्किल तो खैर था, और जहाँ तक रही बात लालू जी की, वो मुझसे बहुत बड़े हैं, सम्मानित हैं, बहुत वरिष्ठ नेताओं में से, राष्ट्र के वरिष्ठ नेताओं में से एक माने जाते हैं। व्यक्तिगत रूप से मुझे कभी उनके साथ कोई इशू नहीं रहे, बट हाँ राजनीतिक मतभेद ज़रूर रहे हैं। समय समय पर मुझे राजनीतिक मतभेद, उनकी विचारधाराओं को लेकर इश्यूज़ मुझे रहा है। और मैं अपनी राजनीति की शुरुआत कहीं ना कहीं मैं व्यक्तिगत रूप से मैं कंफर्टेबल नहीं था कि राजद के साथ हम लोग आगे, क्योंकि हमारे पिछले जितने अनुभव भी रहे वो कोई बहुत सुखद नहीं रहे थे राजद गठबंधन के साथ। तो ये सारी बातें मैं व्यक्तिगत रूप से इशू था मुझे। और बट हाँ, जहाँ तक रही बात ये निर्णय की या जो भी पार्लियामेंट्री बोर्ड का अध्यक्ष होने के नाते डिसीजन लिया, मुश्किल ज़रूर, बट जो भी डिसीजन हुआ वो सिर्फ और सिर्फ पार्टी के हित में और राष्ट्र हित में लिया गया।
आप जमुई से चुनाव लड़ रहे हैं, ऐसी स्थिति में पहली बार आपको वहां की जनता देख रही है, पा रही है। जमुई में आप ऐसा क्या वादा कर रहे हैं कि अगर आपको वोट दिया जाए तो आप क्या कर देंगे?
देखिए, जमुई में मुझे सबसे ज़्यादा जब मैं गया था कुछ महीने पहले, एक आम सभा थी वहाँ पे, उसी दिन मैंने निर्णय लिया था और अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष को मैंने बोला कि अगर आप कभी चाहें कि मैं चुनाव लड़ूं तो मैं जमुई से लड़ना चाहता हूँ, क्योंकि अगर आप हायरार्की ऑर्डर में भी देखें तो सबसे पिछड़ा जिला है बिहार का जमुई, चालीसवें नंबर पर आता है। और जब हम एक विकसित प्रदेश की बात करते हैं, बहुत ज़रूरी है उस प्रदेश के हर ज़िला का विकसित होना, अगर आप सही मायनों में एक विकसित प्रदेश की कल्पना कर रहे हैं। तो मेरे लिए बहुत ज़रूरी था कि मैं जमुई जैसी जगह जाऊं जहां पे मैं सही मायनों में विकास करूं। दूसरी जो सबसे बड़ी खामी मुझे यहाँ पे नज़र आई कि वहाँ के आपके तमाम विधायक आपके जदयू के, आपका सांसद आपका जदयू का, राज्य में सरकार आपकी जदयू की, उसके बावजूद क्या ऐसी वजह थी कि इतने वर्षों तक जमुई का कभी विकास नहीं हो पाया। आज भी वहाँ के मैं गाँव में जाता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, तो आज भी वहाँ पे मूलभूत ज़रूरतों का संघर्ष है। आज भी उन्हें बिजली चाहिए, सड़क चाहिए, पानी चाहिए, रोज़गार, स्वास्थ्य सेवाएं और शिक्षा संस्थान खुलें, ये तो दूर की बात है, अभी तक उनकी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, मूलभूत ज़रूरतें ही पूरी नहीं हो पाई हैं। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स थे कलेक्टिवली, जिसकी वजह से ये निर्णय लिया और मुझे खुशी है कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने मुझे अनुमति दी कि मैं जमुई से चुनाव लड़ूं।
एक बड़ी बात, आपके पिता अकलियत की बात करते रहे, अल्पसंख्यकों की बात करते रहे, अब जब बीजेपी से हाथ मिलाया है, आपकी पार्टी की जो फिलॉसफी है वो फिलॉसफी आपको कैसे लगता है मैच खाएगी बीजेपी के साथ?
देखिए, हम लोग हमेशा से जो हमारे सिद्धांत रहे हैं, जो हमारी पार्टी की आइडियोलॉजी रही है, उसके साथ ना हमने कभी कॉम्प्रोमाइज़ किया है, ना भविष्य में हम किसी भी प्रकार का कोई समझौता करेंगे। आप आज से 12 वर्ष पहले की भी बात लें, 2002 में भी जिस वक्त हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को लगा कि कहीं ना कहीं हमारे मुसलमान भाइयों के साथ कोई नाइंसाफ़ी हो रही है, कोई अहित हो रहा है, तुरंत उन्होंने उसके खिलाफ आवाज़ उठाई, आवाज़ नहीं सुनी गई, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। तो यही चेक एंड बैलेंस के तौर पर हम लोग हर सरकार के हिस्से में, अगर हम यूपीए में भी थे उस वक्त भी हमने हर स्तर पर ये कोशिश की कि जो भी हो ज़्यादा से ज़्यादा माइनॉरिटीज़, हमारे दलित भाइयों के, हमारे मुसलमान भाइयों के हक़ में हम लोग जितना हक दिलाने के लिए हम लोग संघर्ष कर सके हमने किया, एनडीए के दौरान भी किया और आज की भी सरकार में हमारी ये पुरजोर तरीके से कोशिश रहेगी कि इनके साथ किसी भी तरह का कोई अहित ना हो, ना इंसाफ़ी ना हो।
ये भी कहा जा रहा है, ये आरोप लग रहे हैं कि आपके पिता हमेशा अवसरवाद की राजनीति करते हैं, मौका परस्ती की, और ये भी कहा जा रहा है कि वो बड़े भाग्यशाली भी होते हैं, वो जहां जाते हैं उसकी सरकार बन जाती है और वो मंत्रिमंडल में चले जाते हैं। दोनों बातें हैं, तो इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, अवसरवादिता नहीं है, परिस्थितियां होती हैं और राजनीति में विचारधाराएं बहुत मायने रखती हैं। आज की तारीख में जिस तरह से परिस्थितियां बदली, जिस तरह से हालात बने, पार्टी के अस्तित्व को बनाए रखने और बढ़ाने के लिए ये वाला निर्णय लेना बहुत ज़रूरी था। आप अपने संघर्ष तभी लड़ सकते हैं जब आपके पार्टी का अस्तित्व हो, आपके नेता, तमाम वरिष्ठ नेता, सम्मानित नेता जो आपकी पार्टी के हैं वो मजबूत हों। जब तक उन्हीं का अस्तित्व नहीं रहेगा आप किसी भी प्रकार का संघर्ष नहीं कर पाएंगे। तो ये जो भी निर्णय लिया गया है आज की तारीख में वो सिर्फ और सिर्फ पार्टी हित में, देश हित में लिया गया है, पार्टी के अस्तित्व के लिए लिया गया है।
अस्तित्व की आपने बात कही, इस अस्तित्व में एक चीज़ के ऊपर बार बार कहा जा रहा है, इस देश में गंगा जमुनी तहजीब है और ये कहा जा रहा है नरेंद्र मोदी एक तानाशाह चेहरा है, उस तानाशाह के आने से यहाँ की गंगा जमुनी तहजीब मर जाएगी, हिंदू मुसलमान के बीच इस टाइम खाई बढ़ती जा रही है, ये कहा जा रहा है।
देखिए, बिल्कुल भी नहीं, इस चीज़ से मैं बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ। नरेंद्र मोदी जी एक स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व के नेता हैं। आज की तारीख में भारत की जिस तरह से सोशो इकोनॉमिक कंडीशन है, बहुत ज़रूरी है कि एक ऐसी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप आए जो देश की तरक्की के लिए कुछ कड़े कदम उठाए, जो कि हाल फिलहाल के वर्षों में यूपीए की सरकार नहीं कर पाई है। तो डेफिनेटली उनका एक स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व है, बट अगर उनके आने से कुछ सांप्रदायिकता बढ़ेगी या कम्युनलिज्म को बढ़ावा मिलेगा, मैं बिल्कुल इस बात को नहीं मानता हूँ। हकीकत ये भी है कि 2002 में जो गोधरा के कांड हुए, बहुत दुखद घटना थी, गिवन अ चॉइस ये कभी नहीं होना चाहिए था। बट हकीकत ये भी है कि इतने इन 12 वर्षों में गुजरात में ख़ास तौर पे कोई भी इस तरह की दोबारा सांप्रदायिक घटना नहीं घटी, जो कि बाकी के प्रदेशों में होती रही हैं। तो कम से कम इतना क्रेडिट हमें मोदी जी को देना होगा कि 12 वर्षों में इतने बड़े दंगों के बाद जिस तरह से उन्होंने प्रदेश को संभाला, संवारा और संवार कर रखा और प्रगति की राह पे उसको लेके गए। इस बात का क्रेडिट देना चाहिए और मुझे पूरा यकीन है कि अभी जब हमारी 2014 में जब एनडीए की सरकार बनेगी, नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे, तो उसी स्ट्रांग नेतृत्व और व्यक्तित्व के साथ वो आगे आएंगे और भारत एक सही मायनों में प्रगति की राह पर चलेगा।
आप कह रहे हैं प्रगति की राह पे चलेगा। बिहार में इस टाइम नीतीश कुमार कह रहे हैं कि बिहार पहले से ही प्रगति की राह पर चल रहा है और बेहतर काम कर रहा है। ऐसी स्थिति में वो कहते हैं हमने साइकिल योजना दी, हमने शिक्षा दी, सड़कें बनाई हैं। आपकी ये बात वहाँ कितनी सच साबित होगी और लोग नरेंद्र मोदी को कैसे पसंद करेंगे? हकीकत ज़मीन की क्या है?
देखिए, ज़मीनी हकीकत ही बता रहा हूँ मैं। पिछले कई महीनों से बिहार के हर ज़िला, हर गांव, हर प्रखंड, हर पंचायत में जा रहा हूँ, हर एक व्यक्ति से मिल रहा हूँ, युवाओं से मिल रहा हूँ, बुज़ुर्गों से मिल रहा हूँ, महिलाओं से मिल रहा हूँ। हकीकत ये भी है कि बिहार में विकास के नाम पर ना बराबर काम हुआ है। जिस उम्मीदों के साथ और जितने वादों के साथ नीतीश जी आए थे सरकार में, डेफिनेटली मैं भी एक बिहारी होने के नाते मैं चाहूँगा कि मेरा प्रदेश तरक्की करे। उससे मुझे लेना देना नहीं कि उस वहाँ पे राज्य सरकार किसकी हो। अगर विपक्ष की सरकार भी अच्छा काम कर रही है तो मैं खुश होऊंगा कि मेरे राज्य ने कम से कम प्रगति की। बट हकीकत ये है कि इतने वर्षों में नीतीश जी ने सिर्फ और सिर्फ वादे किए हैं। मैं युवा हूँ, युवाओं की बात ज़्यादा करता हूँ। जब नीतीश जी आए थे सबसे बड़ा उन्होंने वादा किया था कि वो पलायन पे रोक लगाएंगे, बट आप देखिए निरंतर प्लान वहाँ से ना रुकना तो दूर की बात, लगातार बढ़ता रहा है वहाँ से पलायन। शिक्षा सेवाओं के लिए हो, स्वास्थ्य सेवाओं के लिए हो, रोज़गार के लिए हो, बट वहाँ से हमारे युवा साथियों को दूसरे प्रदेश जाते हैं, वहाँ जाकर अपमानित होते हैं, उस पर भी राज्य सरकार खामोश रहती है। नीतीश जी कोई ऐसा व्यक्तित्व नहीं देते जिससे कि दूसरे प्रदेशों में ये संदेश जाए कि बिहारी भी सम्मान से जीने के लायक हैं। तो लगातार हर स्तर पर बिहार का डिट्रॉइट हुआ है, स्तर गिरा है। शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, रोज़गार हो, मूलभूत ज़रूरतें हों, तो हर स्तर पर इतने वर्षों में कोई एक कारखाना नहीं खोला आपने, तो किस विकास की आप वहाँ पे बात कर रहे हैं? तो ये सारी बातें जो किताबी हैं, इतने वर्षों में ये बिहार के लिए विशेष राज का दर्जा भी नहीं हासिल कर पाए, जो लगातार हम लोग तमाम पार्टियां मिलकर हम लोग, पर क्योंकि दूसरी पार्टियां इस चीज़ का क्रेडिट ना ले लें, नीतीश जी हमेशा अकेले इस मोर्चे को संभालते रहे। एक बार इन्होंने सर्वदलीय बैठक नहीं बुलाई जो कि एकजुट होकर हम लोग बिहार के लिए विशेष राज का दर्जा मांगे। तो कहीं ना कहीं ये अपनी इंटरनल आपसी पॉलिटिक्स में इतना उलझे रहे कि बिहार एज अ प्रदेश और उसके विकास को इन्होंने पूरी तरह से इग्नोर किया है।
आपने एक बात कही कि बिहार के लोग इज्जत से जिएं। क्या यूपीए में कहीं आप लोग को सफोकेशन था, खासकर आपके पिता रामविलास पासवान को और आपको, उसको आपने सोचा कि अब बीजेपी में आपको इज्जत मिल रही है, और जो लोग आ रहे हैं बीजेपी में उसको आप कैसे देखते हैं? क्या वजह थी कि अपना घर आप लोग को छोड़ना पड़ा, चाहे वो सतपाल महाराज हों या वो सीधे आपके जगदम्बिका पाल हों, क्या वजह है ये?
देखिए, डेफिनेटली हम लोग एनडीए का हिस्सा पहले भी रह चुके हैं। एनडीए हमारे लिए कोई नया गठबंधन नहीं है और दोनों गठबंधन का हिस्सा रहने के बाद एटलीस्ट मैं इस बात को खुल के बोल सकता हूँ कि जितना सम्मान बीजेपी अपने घटक दलों को देती है, कांग्रेस नहीं देती है। कांग्रेस जिस तरह से एक वार्तालाप की कमी हमेशा रही है कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं के साथ, कम्युनिकेशन गैप हमेशा रहा है, जो कि बहुत बड़ा इशू है उस गठबंधन में। आप सोनिया जी से हो या राहुल जी, राहुल जी से तो क्या संपर्क करना एकदम नामुमकिन है, सोनिया जी से तो फिर भी संपर्क किया साधा जा सकता है। तो ये कम्युनिकेशन गैप की वजह से हमेशा यूपीए के अलाइज अपने आप को इग्नोर्ड मानते हैं, उनके साथ जो सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं होता है। जहाँ तक रही बात एनडीए में, भाजपा के नेता हों या तमाम घटक दल के नेता हों, बहुत अच्छा इनके साथ तालमेल है। एकजुट होकर, एक साथ होकर निर्णय लेते हैं, डिसीजन लेते हैं और यही सबसे बड़ी वजह है जिस तरह से आप देख रहे हैं कि आज तमाम दलों के नेता अपनी पार्टी छोड़ के बीजेपी में आके शामिल हो रहे हैं। जिस तरह से अभी राम कृपाल जी भी आए या जिस तरह से कैसर ने हमारी पार्टी बिहार में ज्वाइन की, जो कि पहले कांग्रेस के पीसीसी प्रेसिडेंट रह चुके हैं बिहार में। तो जिस तरह से बड़े-बड़े नाम, आपने सतपाल महाराज जी का नाम लिया, तो जिस तरह से बड़े-बड़े नाम आके आपके साथ जुड़ रहे हैं, भले वो किसी भी हो, माइनॉरिटी की बात करें कैसर आए हैं, दलित की बात करें आपके क्या कहते हैं अठावले जी आए हैं, उदित राज जी आए हैं, तो सारे तमाम बड़े-बड़े लोग बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, एनडीए का हिस्सा बन रहे हैं। तो कहीं ना कहीं दिखाता है कि एनडीए अपने घटक दलों को सम्मान देती है और उनके साथ मिलकर काम करने में विश्वास रखती है।
अब जो स्थिति है, बीजेपी और आपका गठबंधन है, 40 सीटें हैं, आप लोग बिहार में कितनी सीटें जीत रहे हैं? और जो मुझे जानकारी है सात सीटें आपने ली हैं, तो उन सातों के साथ साथ आप बीजेपी के संग कितनी सीट लेके आ रहे हैं?
देखिए, सातों की सात सीटें तो डेफिनेटली लोजपा जीत रही है एनडीए के गठबंधन का हिस्सा होने के नाते। और जिस तरह से नरेंद्र मोदी जी की लहर है आज की तारीख में, आ, मैं बिना झिझक के साथ ये बात कह सकता हूँ कि हम बिहार में एटलीस्ट चालीसों पे चालीस सीटों पे हम लोग कब्जा कर रहे हैं।
लेकिन मुसलमान वोट बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर है वहाँ पे, वो मुसलमान वोट आपको नहीं दिखता कि आपके साथ नहीं जाएगा? नरेंद्र मोदी से सीधे तौर पर उनको लगता है कि इस आदमी के संग नहीं जाना है, वो टैक्टिकल वोटिंग करेगा और उसको जिताएगा जो बीजेपी को हरा रहा हो।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अब majority of the minority is with us. आज की तारीख में मेजॉरिटी ऑफ the मुसलमान आज हम लोग के साथ हैं। इसके मैं दो सबसे बड़े एग्जांपल दूंगा। अगर आप हमारी पार्टी ही देखें तो हमारे तमाम माइनॉरिटीज़ के जितने भी पदाधिकारी हैं, ना सिर्फ बिहार में बट अक्रॉस द कंट्री जितने भी हमारे पदाधिकारी हैं माइनॉरिटीज़ के, वो आज भी एकजुट हैं। उन बल्कि उनमें से ही बहुत ऐसे वरिष्ठ नेता हैं हमारी पार्टी के, मुसलमान ऐसे वरिष्ठ नेता हैं जिन्होंने सबसे पहले ये प्रस्ताव रखा कि हमें बीजेपी के साथ जाना चाहिए, हमें नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में गठबंधन करना चाहिए। दूसरा एग्जाम्पल, अगर मुसलमानों को किसी तरह का परहेज़ होता या डर होता या इशू होता नरेंद्र मोदी जी से, तो कैसर जैसे, महबूब अली कैसर जैसे इतने बड़े व्यक्तित्व, इतने बड़े छवि, इतने बड़े नाम वाला नेता आज की तारीख में हमारी पार्टी का हिस्सा नहीं बनते।
महिलाओं को और युवाओं को आप क्या अपने घोषणा पत्र में देने जा रहे हैं? क्योंकि ये कहा जा रहा है ये चुनाव विकास पे लड़ा जा रहा है, महिला और युवाओं के वोट बहुत महत्वपूर्ण है इस बार।
देखिए, जहाँ तक रही बात महिलाओं की, महिला सशक्तिकरण का मुद्दा आज से नहीं बहुत वर्षों से चल रहा है और इसकी सिफारिश मैं भी पुरजोर तरीके से करता हूँ। मैं चाहता हूँ कि हर स्तर पर महिलाओं को एक बराबर का सम्मान मिले। महिलाओं से सम्मान और सुरक्षा दो बहुत बड़े इश्यूज़ हैं जो कि बिहार में महिलाएँ इससे ग्रस्त नहीं हैं। तो सम्मान और सुरक्षा मेरी प्रायोरिटी रहेगी, हमारी सरकार की प्रायोरिटी रहेगी। एनडीए की जब सरकार बनती है हम लोगों की प्रायोरिटी रहेगी कि सम्मान और सुरक्षा की भावना महिलाओं में आनी चाहिए पुरजोर तरीके से। और जहाँ तक रही बात युवाओं की, युवा एक इतना बड़ा मेजर चंक है। बिहार में साठ प्रतिशत युवा ऐसे हैं जिनकी आयु 25 वर्ष से कम है और लगातार उनकी अनदेखी की जा रही है, उन्हें इग्नोर किया जा रहा है। तो बहुत ज़रूरी है युवा जो कि भारत का भविष्य है उनके बारे में सोचना, उनको एम्पावर करना, जिसके लिए कि मैं खुद एक युवा कमीशन के ड्राफ्ट पे बहुत समय से काम कर रहा हूँ। जिस तरह से विमेन कमीशन है या S C S C commission है, उसी तरह से मैं चाहता हूँ कि हमारे प्रदेश से शुरुआत हो एक युवा कमीशन की, जो सिर्फ और सिर्फ युवाओं से जुड़ी हुई समस्या को देखे। आपको आपकी काबिलियत के अनुसार आपको रोज़गार मिले, रोज़गार नहीं दे सकते तो बेरोज़गारी भत्ता दें। केंद्र एक अलग से बजट निर्धारित करे जो सिर्फ और सिर्फ युवाओं के विकास के लिए इस्तेमाल हो। तो इस तरह की योजनाएं हैं महिलाओं से जुड़ी हुई, युवाओं से जुड़ी हुई, जो हमारी सरकार जब आएगी तो हम उसको लागू करना चाहेंगे।
आपके घोषणा पत्र की वो तीन बातें ऐसी कौन सी हैं जो औरों से अलग हैं और जो आपको ये यकीन दिलाती हैं कि ये अपील है और इस अपील को बिहार की जनता मान लेगी?
देखिए, सबसे पहले एक मुद्दा तो मैंने बताया ही, जो कि 60% लोगों से जुड़ा हुआ है, वो है युवाओं का। युवाओं को लेके युवा कमीशन मैं चाहता हूँ, बहुत ऑनेस्टली मैं चाहता हूँ कि बिहार से पलायन रुके, तो ये एक हमारी प्राथमिकता ज़रूर रहेगी। बट इससे पहले भी हमारी एक और प्राथमिकता है, वो है मूलभूत ज़रूरतें। आज भी बिहार के कितने ऐसे गांव हैं जहां पे बिजली नहीं है, सड़क नहीं है, पानी नहीं है। तो हर एक आपका ज़िला, हर एक आपका प्रखंड मूलभूत ज़रूरतों से संपन्न हो, ये हमारी बहुत बड़ी प्राथमिकता रहेगी। सिंचाई, एक एग्रीकल्चरल स्टेट से हम लोग आते हैं, इरिगेशन बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि किसानों से जुड़ी हुई है, तो वो एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिसको कि हम लोग टैकल करना चाहते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा है अ सेंस ऑफ सिक्योरिटी। जिस तरह से वहाँ पे प्रशासन रहा है, जिस तरह से वहाँ पे सेंस ऑफ सिक्योरिटी नहीं है लोगों में, दहशत फैली हुई है कि कभी भी कोई भी घटना घट सकती है। तो लॉ एंड ऑर्डर से जुड़ी हुई जो समस्या है उस पर भी नियंत्रण पाना, उस पर भी कंट्रोल पाना, ये कुछ स्तर पे ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी प्रायोरिटी रहेंगी।
एक बड़ी बात कही जा रही है कि शिवसेना एनडीए का पार्ट है और शिवसेना ने हमेशा उत्तर भारतीयों को और बिहार के लोगों को महाराष्ट्र के अंदर, मुंबई के अंदर बहुत ज़्यादा कॉर्नर किया है, सताया है। वो बिहार के लोग कैसे वोट देंगे इस बीजेपी को या इस एनडीए को, जहां ये बार बार लालू प्रसाद यादव कह रहे हैं कि जहां बेइज्जती हुई हो वहां सम्मान कैसे मिलेगा?
जी, इस बात को तो मैं भी उठा रहा हूँ पूरी तरीके से। इस बात पे मैं भी कहता हूँ कि जो दूसरे प्रदेशों में बिहारियों के साथ हुआ वो गलत है। बट हाँ, इसके लिए कलेक्टिव मेजर्स उठाने की ज़रूरत है।
हकीकत ये भी है कि नेशनल पार्टी के उपाध्यक्ष भी इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं कि यूपी और बिहारी दूसरे प्रदेशों में जाके भीख मांगते हैं। तो डेफिनेटली हर स्तर पर हर पॉलिटिकल पार्टी को अपने ऊपर ये चेक एंड बैलेंस रखना होगा कि भारत एक यूनाइटेड देश है, भले आप किसी भी प्रदेश से आते हों, आप सिटीज़न ऑफ इंडिया हैं, आपको सम्मान मिलना चाहिए। और जैसा मैंने कहा कि हमारे जो अलायंस है इशू बेस्ड है, मुद्दों पे आधारित है। जहाँ जहाँ हमें लगेगा कि आ, किसी के भी साथ अहित हो रहा है, ना सिर्फ बिहारियों के साथ, ना सिर्फ मुसलमानों के साथ, बल्कि मानवता के साथ भी जहाँ हमें लगेगा अहित हो रहा है, उसके लिए हमने 2002 में भी आवाज़ उठाई थी, लगातार इतने वर्षों में आवाज़ उठाई है और भविष्य में भी उसके लिए हम आवाज़ उठाते रहेंगे।
एक बड़ी बात, क्योंकि आप युवा हैं, बिहार में इतनी प्रतिभा है, बिहार के युवा स्पोर्ट्स में आगे कैसे बढ़ेंगे, क्या ये आपके एजेंडे में होगा? एक अगर हम समग्रता से देखें तो एक हमें रांची से मिलते हैं क्रिकेट के अंदर कप्तान धोनी, उसके अलावा कोई चेहरा क्यों नहीं नजर आता?
नहीं, बिल्कुल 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 बिल्कुल, क्योंकि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इन चीज़ों की अवेलेबिलिटी नहीं है, सहूलियतें नहीं है। मुझे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस नहीं दिखते हैं वहाँ पे, मुझे स्टेडियम्स नहीं दिखते हैं बिहार में। एंड डेफिनेटली जहाँ जब जब हम एकेडमिक्स की बात करते हैं, जब जब हम एजुकेशन की बात करते हैं, तो उसमें इन सारी चीज़ों को भी इन्वॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। स्किल ट्रेनिंग होनी चाहिए। आपके पास युवाओं से स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो फैसिलिटीज़ हैं वो अपने प्रदेश में, जैसा आपने कहा और हकीकत भी है कि वहाँ पे टैलेंट की कमी नहीं है, बहुत टैलेंट है, बल वो युवा के क्षेत्र से हो, एजुकेशन के फील्ड से हो, साइंस से हो, हर क्षेत्र में, क्रिएटिव फील्ड से हो, हर क्षेत्र में हमारी industry, Bhojpuri film industry is one of the biggest industries in India. तो ये सारे क्षेत्रों में हमारे पास टैलेंट की कमी नहीं है, काबिलियत है, बस ज़रूरत है उनके लिए वो अवसर उनके ही प्रदेश में प्रोवाइड करना, ताकि वो और निखर कर राष्ट्रीय स्तर पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो लोग सामने आए।
बिहार की जनता आपसे संकल्प चाहती है, आप चुनाव में जा रहे हैं, सभी लोग वादे करते हैं फिर भूल जाते हैं, आपसे उम्मीद जग रही है, आप युवा हैं, पहली बार आप चुनाव लड़ रहे हैं, क्या आप वादा अपने बिहार की जनता से कर रहे हैं कि जो मैं आज Sadhna News पे कह रहा हूं, अगर मुझे जिताते हो मैं उसको पूरा करके दिखाऊंगा?
देखिए, एक बहुत ऑनेस्ट अप्रोच है। आ, मुझे लगता नहीं कि मुझे वादे करने की ज़रूरत है। अगर आप ईमानदारी से अगर आप कोई काम करते हैं, ईमानदारी से अगर आप कोई भी कोशिश करते हैं, तो सामने वाले व्यक्ति तक वो ज़रूर पहुंचती है। और हकीकत ये है कि मैं मुंबई में काम करता था, ऐशो आराम की ज़िंदगी थी, हर वो लग्जरीज़ थी मेरे पास जो एक ऐशो आराम से जीने के लिए ज़रूरी था। क्या वजह थी फिर चिराग पासवान को वो सारी सहूलियतें, वो सारे ऐशो आराम छोड़कर यहाँ बिहार में आकर धूल मिट्टी धूप गर्मी में आकर काम करने की? इसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह हो सकती है कि मैं ईमानदारी से चाहता हूँ कि बिहार तरक्की करे, मैं ईमानदारी से चाहता हूँ कि बिहार का खोया हुआ सम्मान वापस आए, और ये एक ईमानदार अप्रोच रहेगी। और मुझे पूरा विश्वास है कि जिस तरह से आज युवा एकजुट होकर मेरे साथ जुड़े हैं, मुझे बुज़ुर्गों का भी आशीर्वाद मिलेगा, महिलाओं का भी आशीर्वाद मिलेगा, जात पात धर्म मज़हब से उठकर मुझे उन सब का साथ और समर्थन मिलेगा।
मैं चलते चलते आपसे आखिरी सवाल जानना चाहता हूँ, तीन ऐसी कौन सी बात हैं जो सोनिया गांधी और राहुल गांधी की अपील नहीं करती और आपको नरेंद्र मोदी अपील करते हैं?
देखिए, जब राहुल जी आए थे, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैं उनसे बहुत प्रभावित था। युवा थे वो, युवा सोच के साथ वो सामने आए थे, बट हकीकत यह है कि somewhere in the in between he lost the plot and he couldn't deliver. जो वो विश्वास और वादों के साथ आए थे वो कहीं ना कहीं अपनी राह से भटके हैं। और जिस तरह से यूपीए का शासन रहा है हाल फिलहाल के वर्षों में, जिस तरह से कड़े कदम उठाने में हमारी यूपीए की सरकार कमज़ोर रही है और जिसकी वजह से एक सोशियो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी आई है भारत में, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि नरेंद्र मोदी जी जैसे एक स्ट्रॉन्ग व्यक्तित्व का को सामने आना चाहिए, आना पड़ेगा देश के में सही मायनों में विकास लाने के लिए, देश की सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को सुधारने के लिए।
ये एक युवा राजनेता का दिल बोल रहा है और उनका कहना है कि मैं जो कह रहा हूं वो करके दिखाऊंगा। अब देखना यह है कि जनता किसके साथ जाएगी। ये सच है कि इस टाइम बहुत से लोग कांग्रेस को छोड़ के या यूपीए को छोड़कर सीधे तौर पर बीजेपी से जुड़ रहे हैं, लेकिन क्या ये सिर्फ एक माहौल बनाने की कोशिश है या इससे आने वाले टाइम में देश का इतिहास बदलेगा, ये इस बार के चुनाव तय करेंगे। लेकिन इतना तो तय है कि देश का ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा, क्योंकि चिराग जैसे जब नेता आ रहे हैं और काम करने की बात कर रहे हैं तो जनता उन्हें अपनी कसौटी पे एक बार तो कस के देखेगी। हमारी इस खास पेशकश में इतना ही। प्रखर प्रकाश मिश्रा को दीजिए इजाज़त। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहें Sadhna News के साथ। नमस्कार।